नमस्कार, मैं हूं हर्ष शर्मा और आप देख रहे हैं next9sports. इस समय की सबसे बड़ी खबर आ रही है कि yuvraj singh की team Toronto National Winnipeg Hawks के खिलाफ बाहर हो गई है। पिछला मुकाबला भी कांटे की टक्कर के तौर पे देखा गया था विनिपेग हॉक्स के खिलाफ टोरंटो नेशनल्स का। उसमें पिछले मुकाबले में yuvraj singh ने 45 रन मारे थे, जब 216 पर एकदम टाई होने वाला था मुकाबला और आखिरी आखिरी गेंद पर विनिपेग हॉक्स ने मुकाबला जीता था। और इस मैच में भी इतने ही कांटे की टक्कर हुई। टोरंटो नेशनल्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए दो सौ उनतालीस रन का टारगेट, जो, जो काफ़ी बड़ा टारगेट है किसी भी टीम के लिए, ये पाना लगभग नामुमकिन सा लगता है। लेकिन कल बारिश की वजह से खलल हुआ, जिसकी वजह से पूरा मैच खराब हुआ और yuvraj singh की टीम को बारिश की वजह से बाहर होना पड़ा। और जो उनका करो या मरो का मुकाबला था उसमें काफ़ी धमाकेदार प्रदर्शन देखा गया। अगर बल्लेबाजी की बात करी जाए, उनकी पहली टीम की टोरंटो नेशनल से काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी करी। शुरुआत में उतरे चिराग सूरी और रॉड्रिगो थॉमस। रॉड्रिगो थॉमस पूरे ही सीरीज़ में देखा गया है, पूरे जो टी ट्वेंटी लीग हुई है ये, उसमें पूरा जो परफॉर्मेंस दिया है रॉड्रिगो थॉमस का कंटिन्यू कंसिस्टेंट रहा है, कंटिन्यूसली रन बनाए हैं उन्होंने। तो देखा गया रॉड्रिगो थॉमस ने इस मैच में भी तिहत्तर रन की महत्वपूर्ण पारी खेली, जिसकी वजह से मात्र 40 गेंदों में तिहत्तर रन मारे, जो दो सौ अड़तीस रन में एक महत्वपूर्ण पारी रही। और इनके साथ ओपनिंग करने उतरे चिराग सूरी, जिनका काफ़ी अच्छा सीजन नहीं रहा है, सिर्फ एक ही मैच में चमके हैं और इस मैच में भी उनका ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं रहा। 11 गेंदों में 16 रन मार के वो पवेलियन लौट गए। और इनके जो उसके बाद उतरे हेनरिच क्लासेन, उन्होंने दिखाया सबको कि ये बैट्समैन क्यों इम्पोर्टेंट है और उन्होंने मात्र उनचास गेंदों में एक सौ एक रन ठोक दिए और इस सेंचुरी की बदौलत जो सामने वाली टीम थी काफ़ी पस्त दिखाई दी, उसके बॉलर काफ़ी फीके दिखाई दिए और सबको रन खाने पड़े। जो उनके कप्तान थे रियाल्ड एमिरेट, उन्हें काफ़ी रन खाने पड़े और मात्र चार ओवर में उन्होंने इक्यावन रन खाए, जिसके बाद उन्हें एक सफलता भी हासिल नहीं हुई। सामने वाली टीम में yuvraj singh के जो प्लेयर्स थे वो सामने वाली टीम को इस तरीके से मार रहे थे जैसे सामने वाले बॉलर नहीं कोई बच्चे हों। लेकिन yuvraj singh के एक अहम बात जो है वो yuvraj singh को रिटायर्ड हर्ट आउट होने पड़ा और उसकी वजह से उन्हें वापस जाना पड़ा। उनकी कमर का दर्द अभी तक सही नहीं हुआ था, थोड़ा नॉर्मल लग रहा था उन्हें, वो खेलने उतरे लेकिन वो उतने फिट नहीं दिखे और सात बॉलों में आठ रन बना के उन्हें वापस पवेलियन लौटना पड़ा। और जिसके बाद कायरन पोलार्ड क्रीज पे आए, वो अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए। मात्र पाँच गेंदों में उन्होंने बारह रन मारे, लेकिन जो उनसे उम्मीद करी जा रही थी वो नहीं खेल पाए और उन्होंने साथ नहीं दिया। लेकिन उसके बाद भी जो टीम ने प्रदर्शन करा वो दो रन बनाए। तो टोरंटो नेशनल्स का इतना बड़ा टारगेट का पीछा करने उतरी जो विनिपेग हॉक्स की टीम है, काफ़ी स्टार्टिंग काफ़ी अच्छी नहीं रही विनिपेग हॉक्स की। और विनिपेग हॉक्स की तरफ से ओपनर क्रिस लिन जो पूरे टूर्नामेंट में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करते आए हैं, क्रिस गेल के बाद नंबर दो पे हैं ये इस समय, जो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट रन मारने में। तो क्रिस लिन ने इस मैच में तेरह गेंदों में मात्र 21 रन बनाए, जिसकी वजह से ओपनिंग ज़्यादा अच्छी नहीं रही। शायमान अनवर जो पिछले मैच के हीरो थे टोरंटो नेशनल्स के खिलाफ, उन्होंने पाँच गेंदों में मात्र पाँच रन बनाए। इसके बाद पाकिस्तान का दिग्गज खिलाड़ी उमर अकमल, जिनसे काफ़ी उम्मीद लगाई जा रही थी, फर्स्ट डाउन बैट्समैन है, रन मारेंगे, और मात्र एक रन पे आउट हो गए, जिसकी वजह से तीन विकेट जो जल्दी जल्दी गिरे। इसके बाद टीम को झटके लगने शुरू हो गए, लेकिन फिर आया टीम का सबसे एक्सपीरियंस खिलाड़ी जीन पॉल ड्यूमिनी और सनी सोहेल। इन दोनों ने पारी को संभाला और एंड में मैच जिता के ले गए। ड्यूमिनी ने अच्छे रन बनाए और मात्र इकतालीस गेंदों में पिचासी रन ठोक दिए, जिसकी वजह से एंड में उन्हें डकवर्थ लुईस मेथड से जीत मिली दो रन से। तो उन्होंने टोटल मिला के सत्रह दशमलव एक ओवर में उन्होंने 201 रन पे पाँच विकेट गंवाए और उन्हें जीत दे दी गई, क्योंकि बारिश पड़ गई थी और उनका रन रेट ज़्यादा था जितना होना चाहिए था। उन्हें एक सौ सत्तानवे रन अगर उनके होते तो वो हार जाते, लेकिन युवराज की टीम को बाहर होना पड़ा। ये युवराज के फैंस के लिए सबसे बड़ा झटका था। युवराज के फैंस अब युवराज को नहीं देख पाएंगे खेलते हुए, क्योंकि वो कैनेडी, कनाडा लीग से भी बाहर हो चुके हैं और अब युवराज के फैंस के लिए सबसे बड़ा झटका लग चुका है। अब वो उन्हें कभी खेलते हुए देख नहीं पाएंगे। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें next9sports पर।